जिस वैकेंसी की वो काफ़ी खास है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जिस वैकेंसी की वो आई है सेंट्रल गवर्नमेंट से, यानी कि केंद्र सरकार से। यहाँ पर काफ़ी बड़ी भर्ती है और इसके लिए दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। दसवीं पास को कम से कम सैलरी मिलती है स्टार्टिंग में अठारह हज़ार रुपये पर मंथ। बारहवीं पास को स्टार्टिंग सैलरी मिलती है उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ। वहीं ग्रेजुएट को स्टार्टिंग सैलरी मिलती है साढ़े पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ। इसके लिए मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया से ऑल इंडिया वैकेंसी है, आप चाहे किसी भी स्टेट में रहते हो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन गर्ल्स के लिए यहाँ पर फॉर्म फीस बिल्कुल फ्री है, गर्ल्स के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं है, तो गर्ल्स को ज़रूर से अप्लाई करना चाहिए। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इस वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल्स। लेकिन सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है कि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वैकेंसीज लेकर आएँ। चलिए जानते हैं हम इस वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल्स। दोस्तों फाइनली हम आ गए अपनी वेबसाइट पर और आप देख सकते हैं कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड की वैकेंसी आई है। यहाँ पर जूनियर स्टेनोग्राफर, एलडीसी और एमटीएस के पोस्ट हैं। यहाँ पर रिक्रूटिंग बॉडी है कोकोनट बोर्ड ऑफ इंडिया और एम्प्लॉयमेंट टाइप है सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब, यानी कि केंद्र सरकार की भर्ती है। अप्लीकेशन मोड क्या है, तो अप्लीकेशन मोड यहाँ पर ऑफलाइन है। आपको इनका अप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करना है इनके एड्रेस पे अच्छे से फिलअप करके अपने रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स के साथ। इसको अप्लाई करने का डेट है तीन अगस्त से लेकर एक सितंबर के बीच में। अगर हम बात करते हैं पोस्ट डिटेल्स की, तो यहाँ पर junior stenographer, lower division clerk और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस के पोस्ट हैं। कौन अप्लाई कर सकता है इस वैकेंसी के लिए, तो ऑल इंडिया से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मेल व फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहे किसी भी स्टेट में रहते हो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फ़ीस है यहाँ पर जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये, S C S T women, ex serviceman और पीडब्ल्यूडी के लिए एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल फ्री है। किसी को।